हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Srishti study point. और आज हम बात करेंगे फिर से VDO RE EXAM जो कि जून में हुआ था और जिसकी आंसर की भी आ चुकी है, लेकिन बच्चे परेशान हैं सबसे ज़्यादा normalisation को लेकर कि normalisation होगा या नहीं होगा। ठीक है, तो आप ये बताइए, कभी भी आपने कोई परीक्षा ऐसी देखी है जो एक ही एग्ज़ाम हो और एक से ज़्यादा शिफ्ट में हो और उसका normalisation ना हुआ हो, है ना? और अगर normalisation इसमें नहीं होगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ये कह रहे हैं कि 2018 में जो इसका इंफॉर्मेशन बुलेटिन आया था या जिसे नोटिफिकेशन भी कहते हैं, तो उसमें ही लिखा है कि normalisation जो है नहीं होगा। तो आप बताइए, दो शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ था, एक तो 26 तारीख को और एक 27 तारीख को, और सभी को पता है कि 26 तारीख को दो शिफ्ट में एग्ज़ाम हुआ और 27 को भी दो शिफ्ट में हुआ। 26 तारीख की जो फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम था वो ईजियर था, है ना, मतलब कंपैरेटिवली इन तीनों शिफ्ट से 26 की सेकंड शिफ्ट और 27 की तो दोनों शिफ्ट बहुत टफ थी, तो इनकी अगर कंपेयर किया जाए तो फर्स्ट शिफ्ट जो थी वो ईजी थी। अगर normalisation नहीं होता, आप कॉमन सेंस लगाइए सभी लोग, तो आप बताइए कि सिलेक्शन तो जो है आपको पता है 1900 प्लस सीटें हैं, है ना, तो 1900 प्लस सीटें जब हैं तो सिलेक्शन तो फिर छब्बीस तारीख के जितने बच्चे हैं वो ले जाएंगे। फिर जो 27 तारीख वाले बच्चों ने एग्ज़ाम दिया और या 26 तारीख की सेकंड मीटिंग वाले बच्चों ने एग्ज़ाम दिया, उनका क्या होगा? आपको खुद समझ में आ रहा है। तो फिर क्या होगा, फिर इस वैकेंसी का सब, इस वैकेंसी में आपको पता है क्या होगा, फिर इस वैकेंसी में बच्चा जो है वो शांत थोड़ी बैठेगा, फिर तो वो ये सोचेगा कि जब 27 तारीख वालों के लिए कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है तो डेफिनेटली कोर्ट के दरवाजे खटखटाए जाएंगे, है ना। और वैसे भी आपने कभी ऐसा देखा है कि कोई भी एग्ज़ाम हुआ, आप सी टी ई टी का देख लीजिए जो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम जितने भी होते हैं, या जो ये मैनुअली जितना पेन पेपर वाले एग्ज़ाम जो होते हैं, इनमें आपने कभी देखा है कि एक ही शिफ्ट का अगर एग्ज़ाम, एक ही टाइप का एग्ज़ाम, एक शिफ्ट नहीं एक टाइप का एग्ज़ाम बहुत सारी शिफ्ट में होता है और उसका normalisation ना हो? अगर normalisation ना हुआ तो आपने कहाँ ईमानदारी दिखाई, बच्चों के साथ न्याय कहाँ हुआ? आप खुद सोचिए, क्योंकि पेपर तो सभी को पता है कि किसी शिफ्ट का इजी होता है और किसी शिफ्ट का जो है हार्ड भी होता है, टफ भी होता है, है ना। तो जो इजी वाले होते हैं उन बच्चों को फ़ायदा मिल जाएगा। तो मेरे लिए तो ऐसा, मतलब भले ही 2018 के नोटिफिकेशन में जो है ना दिया हो कि normalisation नहीं होगा, लेकिन उसमें चेंज हो सकता है, क्योंकि normalisation तो ज़रूरी है। जब अगर सारे बच्चों को आपको एक ही लाइन में रखना है, सारे बच्चों के नंबर्स को, तो डेफिनेटली normalisation तो होना चाहिए, और normalisation होगा तभी बच्चों के साथ न्याय होगा। आप खुद सोचिए। और उसके साथ साथ क्या है कि ये ये इन्होंने यहाँ पर आंसर की तो आपके लिए दे दी, आप क्वेश्चन का चैलेंज भी कर रहे होंगे बहुत से बच्चे जो नहीं कर रहे हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि अगर आपको जो भी क्वेश्चन का आंसर गलत लग रहा है चैलेंज कीजिए भाई, आप किसी ना किसी तरह से U P triple S C को मैसेज पहुंचाइए कि ये वाला आंसर गलत है और इसके प्रूफ ये हैं, जिससे कि वो लोग सजग हों कि हाँ आंसर गलत है, जिससे दोबारा आपके लिए एक आंसर की बिल्कुल सही आंसर की अपलोड कर सकें वो, जिससे आपके जो भी मान लीजिए कुछ बच्चे ऐसे होंगे जो अगर कट ऑफ में एक या दो नंबर से रह जाएंगे तो उनके लिए बहुत दर्द होगा। उन्हें ऐसा लगेगा कि अगर ये आंसर की ठीक होती है, आंसर सही कर दिया जाता तो शायद वो इस कट ऑफ में आते, है ना। तो इसलिए normalisation को लेकर बिल्कुल आप परेशान ना हो कि normalisation होगा नहीं होगा। मुझे ऐसा लगता है कि डेफिनेटली normalisation होना चाहिए, है ना। normalisation होगा तभी दोनों शिफ्ट के बच्चों के साथ, छब्बीस और सत्ताईस वाली शिफ्ट के बच्चों के साथ न्याय होगा। और इसके साथ वही बात फिर से कह रही हूँ कि आप जो हैं, आपके जो आंसर आपको लग रहा है कि U P triple S C ने जो अपनी आंसर की दी है उसमें गलत है, तो आप उसके लिए ज़रूर चैलेंज कीजिए, उसके विद प्रूफ वहाँ पर कैसे भी करके बताइए कि जो है आपका ये आंसर गलत है, जिससे कि सारे बच्चों के साथ न्याय हो सके। जितनी भी वैकेंसी हैं, है ना, कम से कम उतने बच्चे सही सेलेक्ट हों। बहुत से बच्चे ये कह रहे हैं कि जो पेपर सॉल्वर पकड़े गए, ये पकड़े, वो तो एक दूसरी बात है कि पेपर सॉल्वर पकड़े गए, सेटिंग हुई है एग्ज़ाम में, ये हुई है, वो हुई है। हमें भाई एक सीट चाहिए, दिमाग में ये भरिए, इतने अच्छे मार्क्स लाइए कि वो एक सीट आपके लिए रिज़र्व हो जाए, दिमाग में ये बात रखिए। और ये तो बस डीमोटिवेट करने वाली बातें रहती हैं, और अगर इनमें थोड़ी बहुत सच्चाई भी होती है तो उसको इग्नोर करना सीखिए, तभी जीवन में जो है आपको लगेगा कि आप आगे बढ़ सकते हैं, है ना। तो इसलिए वही बात यहाँ पर normalisation को लेकर मैं आई थी कि normalisation मुझे लगता है कि होगा दोस्तों। और अगर कोई आपको और वीडियो की इस एग्ज़ाम से, मतलब वीडियो वाले एग्ज़ाम की बात कर रही हूँ, कोई भी अपडेट चाहिए तो कमेंट में लिखिएगा, मैं उसको लेकर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। बच-, बच्चों के मैसेज आ रहे थे कि मैम प्लीज़ जो बच्चों को क्वेश्चन को चैलेंज करने के लिए कहिए कि अगर जो क्वेश्चन का आंसर गलत है उस पर चैलेंज करें। तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप जितने भी बच्चे हैं, अगर जो आंसर आपको गलत लग रहा है उस पर चैलेंज कीजिए, ठीक है। तो मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और नमस्कार।